दोस्तों आपने अपने अज़ पास मकडियों को तो जरूर देखा होगा बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जिनको मकडियों से डर भी लगता होगा पृत्वी पर जनसंख्या की बात करें तो मकडियां सातवे नमबर पर आती हैं ये लगबक 40 करोड साल से धर्ती पर है जो बहुत लंबा समय होता है आम तोर पर कुछ मकडियों की उमर एक साल तक होती है जबकि वहीं कुछ मकडियों की उमर 20 साल तक हो सकती है मकडियों की 46,000 से भी अधिक प्रजातियों की खोज हो चुकी है इनमें से केवल एक बगीरा किपलेंगी नाम की प्रजाती शाकाहरी है आपके घर में जितने भी मकडियां हैं उनमें से पिच्चान में प्रतिशत ने तो बाहरी दुनिया देखी ही नहीं एक एकड जमीन पर लगबग 10 लाख मकडी होती है ऐसा माना जाता है कि कोई इनसान मकडी से 10 फीट से ज़्यादा दूरी पर नहीं रह सकता दोस्तों मकडियों के पास ऐसी गरंतियां होती हैं जो की रेशम बनाती है मकडियां कुल 7 तरह के रेशम का उत्पादन करती हैं जिनकी मोटाई 0.003 मिलिमीटर होती है मकडियों को ज़्यादा धूरी तक का दिखाई नहीं देता है लेकिन कुछ प्रजातियां वो लाइटे भी देख सकती हैं जो कि मनुष्य नहीं देख सकता जैसे कि UVA और UVB लाइट मकडियां हाइड्रॉलिक पावर की वजह से चल पाती हैं और इनके रेड की हड़ी नहीं होती है दोस्तों मकडियों का जाला दुनिया के सबसे मजबूत चीजों में से एक है ये सामान वजन के स्टेल से पांच गुना ज़्यादा मजबूत होती है हमारे पास अभी तक ऐसी कोई टकनीक नहीं है जिससे इतनी मजबूत चीज बनाई जा सके यदि इसे इखटा करके पेंसिल जितनी मोटी रसी बनाई जाए तो उड़ते हुए बॉइंग 747 विमान को भी रोका जा सकता है दोस्तो आपको बता दे की इस विमान की टोप स्पेड 988 किलो मेटर प्रती घंटा होती है दोस्तो आपको जानकर हिरानी होगी कि एक मकड़ी के 49 घुटने होती है जिहां दोस्तों आपने सहीं सुना इसके कुल 8 टांगे होती है और प्रते एक टांग पर 6 जोड होती है जिससे कि इसके 48 घुटने हो जाते है मकडियां पानी पर भी चल सकती है और उसके अंदर सास भी ले सकती है दोस्तों यह अपने 8 पेरों को फैला कर अपने वजन को बराबर बाट लेती है जिसे से कि पानी का सर्फिस टेंशन नहीं तूट पाता है और इन्हें पानी में चलने में मदद मिलती है मकडियां चीटियों से डरती है क्योंकि इनमें फॉर्मिक एसिड पाय जाता है हमारी मान स्पेशियां कंकाल से बाहर होती है लेकिन मकडियों के मान स्पेशियां उसके कंकाल के अंदर होती है दोस्तों जब भी मकडि चलती है तो किसी भी एक मुमेंट पर हमेशा उसके चार टांगे हवा में रहती है और चार टांगे जमीन पर मकडियों के पैरों पर चोटे चोटे बाल होते हैं इनकी मदद से ये खुश्बू महसूस कर पाती हैं और ये बाल इन्हें दीवार पर चड़ते समय पकड़ बनाने में मदद करते हैं एक मकड़ी एक साल में लगबग 2,000 कीड़े खाती है और सभी मकड़ियां एक साल में लगबग ब्रिटेन के कुल आबादी के वजन जितने कीड़े खाती हैं दोस्तों आपको बता देखे ब्रिटेन के लगबग आबादी 6,8,000,000 के आसपास है दोस्तों एक मादा मकडी एक बार में 3000 से अधिक अंडे दे सकती है और इसके एक अंडे में मनुष से 4 गुना ज़दा DNA होता है एक अकेली मकडी से कई देशों की जनसंख्या जितना DNA प्राप्ट किया जा सकता है मकडी, घोंगे और जींगे के खून का रंग नीला होता है क्योंकि इसमें लोहे की जगे पर तांभा पाये जाता है मकडी के जाले में वाइटमिन के होता है जो कि खून का थक्का जमाने में सहायक होता है प्लास्टर के आविश्कार से पहले लोग मकड़ी के जाले से ही खून को रोपते थे जदी एक मकड़ी तेजी से भागती हुई दिखे तो इस बात के बहुत ज़्यादा चांसिस है कि वे संभोग के लिए एक साथी को ढून रही है मकड़ीयों की दो प्रजातियां 23,000 फीट की उचाई पर भी पाई गई है इतनी उचाई पर ऑक्सिजन की कमी की वज़े से पौधे भी थोड़े से ही पाई गई है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भोले आप हमें फेस्बुक और ट्विटर पर भी फौलो कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट छोटुनाइट.com पर भी वेजिट कर सकते हैं